आइए आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में, देखिए और सीखिए the knitting channel में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ थ्री flower. इस थ्री flower से आप आगे इसे थालपोश भी बना सकती हैं या टेबल कवर बना सकती हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम फोर प्लाई ऊन लेंगे। क्रोशिया नंबर आप ग्यारह बारह ले सकती हैं। तो यहाँ पे है देखिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम फाइव चेन लेंगे। इस तरह से सबसे पहले गांठ लगा लें आप, यानी जिसे स्लिप नॉट कहते हैं, इस तरह से लेंगे और पहले फाइव चेन बना लेंगे। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। इतनी टाइट होनी चाहिए कि क्रोशिया इसी में देखिए कि ज़्यादा टाइट और ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए हमारे। और सबसे फर्स्ट वाले चेन पे डालते हुए हम इसे इस चेन से निकाल लेंगे। अब यहाँ पे हम थ्री चेन लेंगे, वन टू और ये थ्री। थ्री चेन लेने के बाद इस जो ये जो हमने रिंग बनाया है इसके अंदर डालते हुए हमें अठारह डबल क्रोशिया बनाना है। इस चेन को भी हम काउंट करेंगे। एक दो डबल क्रोशिया हो गया, ये तीन डबल क्रोशिया। इसी तरह से करते हुए हमें एटीन डबल क्रोशिया कंप्लीट करना है। तो चलिए एटीन डबल क्रोशिया बना लेते हैं। यहाँ पे हमने अठारह डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लिया है, यानी एटीन डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लिया। तो वन टू थ्री या थ्री चेन पे हम यहाँ पे डालते हुए स्लिप कर लेंगे। इस तरह से स्लिप करने के बाद देखिए यहाँ से हम टेन चेन बनाएंगे। One two three four five six seven eight nine और ये टेन। टेन चेन बनाने के बाद देखिए नीचे से काउंट करेंगे। यहाँ से एटवीं चेन पे हम डाल के, यानी आठ आठवीं चेन पे डालते हुए हम इसे तो नीचे से हम टू चेन छोड़ देंगे, यानी वन और two chain, sorry one two chain छोड़ के थर्ड चेन पे डालते हुए हम इस तरह से पहली चेन से निकाल लेंगे। अब क्रोशे पे धागा लेंगे और इसी जगह पे डालते हुए एक डबल क्रोशे और बना लेंगे। क्रोशे पे धागा लेंगे, सॉरी जो हमने चेन बनाया है इसी जगह डालते हुए हमें डबल क्रोशे बनाना है। क्रोशे पे धागा लेना है जिसमें हमने बनाया है ये चेन में एक चेन छोड़ के एक डबल क्रोशिया, ये सेकंड डबल क्रोशिया, एक दो चेन छोड़ के डबल क्रोशिया छोड़ के हम इसके बीच में यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे डालना है, चेन पे नहीं डालना है, यहाँ पे डालेंगे हम। यहाँ पे डालते हुए हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया। फिर से हम यहाँ पे अब सेवन चेन लेंगे। पहली बार में हमें बनाना था इसलिए हमने टेन चेन बनाया, अब सेकंड बार बनाएंगे तब सेवन चेन ही लेके बनाएंगे हम। One two three four five six और ये सेवन। सेवन चेन बनाने के बाद हमने जो यहाँ पे जोड़ा हुआ है इसे ये लेंगे और यहाँ जो डबल क्रोशिया बनाया हुआ था इसे लेंगे इस तरह से और पहली वाली चेन से निकाल देंगे।
अब क्रोशिया पे धागा लेंगे, अब इसी जगह पे डालते हुए हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे तो देखिए एक डबल क्रोशिया और ये दो डबल क्रोशिया, उसके बीच में जो दो डबल क्रोशिया बात करने के बाद जो बीच में जो खाली जगह है यहाँ पे यहाँ पे डालेंगे हम। देखिए देख सकते हैं यहाँ हमने बुना, फिर एक दो छोड़ेंगे और इसके बीच में जो खाली जगह है यहाँ पे डालेंगे हम। यहाँ पे डालने के बाद इस तरह से डबल क्रोशिया पहले बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया, उसके बाद फिर सेवन चेन लेंगे, यानी सात चेन लेना है। एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, यानी सेवन चेन। फिर से हम उसी तरह से करेंगे, यहाँ पे डालेंगे इस चेन पे और यहाँ जो डबल क्रोशिया बनाया हमने इसके, और ये पहली वाली चेन से इस तरह से स्लिप करते हुए निकाल लेना है। और जहाँ से हमने डबल क्रोशिया बनाया था फिर एक इसी जगह पर क्रोशिया डालते हुए एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इसी तरह से करते हुए हमें पूरे में बनाना है। तो चलिए बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो देखिए ये डिज़ाइन हमने यहाँ पे बना लिया। तो ये डिज़ाइन हमारी कितनी आएगी, one two three four five six seven eight nine, nine design हमारे आने चाहिए। अब क्या करेंगे, ये वाले जो हमने यहाँ पे चेन बना के सबसे पहले जो चेन बनाया था एक दो तीन, ये फर्स्ट वाले चेन पे डालेंगे और इसे हम यहाँ पे जॉइंट कर लेंगे। स्लिप स्टिच से जॉइंट कर लेना है इसे। तो जब आप इसे जॉइंट करेंगे तो ये थोड़ा सा इस तरह से मुड़ा हुआ दिखेगा हल्का सा। फिर जब ये डिज़ाइन पूरा बना लेंगे आप आगे का डिज़ाइन, तो फिर ये नहीं बनेगी, कटोरे के आकार नहीं रहेगी। अब क्या करना है कि दो चेन के बीच में जो ये गैप दिख रही है, हमारी एक चेन दिख रही है, यहाँ पे हमें ये इसे इस तरह से डालना है। फिर से देखिए ये जो चेन के बीच में जो गैप दिख रही है यहाँ पे हम इस तरह से चेन को सॉरी क्रोशिया को डालेंगे। सबसे पहले तो यहाँ हमें बांधना है दो फंदों को एक साथ, इसे हम सिंगल क्रोशिया पहले कर लेंगे, उसके बाद फिर एक और दो चेन लेंगे। अब जो ये खाली जगह हमारी हो गई और हमने जो ये डिज़ाइन बनाया हुआ था सेवन चेन का, इसे इस तरह से झुका देना है। और यहाँ पे जो डिज़ाइन है यानी यहाँ जो फंदे दिखेगी इसी के अंदर हमें फोर डबल क्रोशिया करना है। तो एक चेन हम पहले ही कर लिए हैं और ये हो गया दो, ये तीन और ये चार, चार डबल क्रोशिया हो गई। अब देखिए इसके बीच में जो दो डबल, एक चेन और एक डबल क्रोशिया दिख रही है। अब ये जो चेन दिख रही है, जो डबल क्रोशिया दिख रही है, इसमें हमें डिजाइन बनाना है। फिर यहाँ भी हम इस तरह से इसे उठाएंगे इस तरह से, और यहाँ पे हम थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, यानी तीन डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो और ये तीन। देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे किया, फिर यहाँ पे किया। अब क्या करेंगे, जो हमने चेन बनाया हुआ था अब इस चेन में बनाएंगे हम, यानी ये भी डबल क्रोशिया है तो यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे भी हम बना लेंगे एक डबल क्रोशिया, यानी थ्री बीच में बनाएंगे फोर डबल क्रोशिया, फिर साइड साइड जो हमारे डबल क्रोशिया है उसमें हमें थ्री थ्री डबल क्रोशिया बनाना है। टू, थ्री। हमने यहाँ से स्टार्ट किया हुआ था इस तरह से। सबसे पहले फोर बनाया, फिर साइड में जो हमारे डबल क्रोशिया थे उसमें थ्री बनाए, फिर इधर के जो डबल क्रोशिया थे हमने उसमें थ्री बनाए। अब देखिए इसके पीछे जो हमने ये डिज़ाइन बनाया हुआ था सेवन चेन का, अब इसमें डालते हुए हमें बनाना है। सेवन चेन में जो डालते हुए बनाया था इसमें हम एट डबल क्रोशिया बनाएंगे। One double crochet, two double crochet, three double crochet, four double crochet, five double crochet, six double crochet, seven double crochet, eight double crochet. तो यहाँ से यहाँ तक हमने एट डबल क्रोशिया कर लिया। अब देखिए इसके बीच में दिख रही है आपको, हमने अलग अलग पार्ट में जो बनाया हुआ था, तो यहाँ पे बीच में गैप दिख रही है आपको। तो यहाँ पे हमें इस तरह से क्रोशिया डालते हुए और पहली चेन से निकालेंगे, इस चेन से हमें इस तरह से निकाल लेना है। तो यहाँ पे हमारी एक डिज़ाइन बन के कंप्लीट होती है, देख सकते हैं। और फिर देखिए यहाँ पे ये इस तरह का डिज़ाइन आ गया। यहाँ पे दो डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तो इसमें भी हमें बनाना है। इसमें थ्री डबल क्रोशिया, इसमें थ्री डबल क्रोशिया। इसके बीच में जो है इसे हम इस तरह से झुका देंगे तो यहाँ पे आपको एक चेन दिखेगी। ये डिज़ाइन को, चेन को हमें इस तरह से झुका देना है। फिर यहाँ पे जो आपको एक चेन दिखेगी इसी में हमें फोर डबल क्रोशिया बनाना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसे इस तरह से रखेंगे तो यहाँ पे आपको चेन दिखाई देगी। इसे इस तरह से ऐसे क्रोशिया को डालना है, इस चेन को इसी तरह से झुका देना है नीचे की ओर। धागा लेंगे और यहाँ पे देखिए सिंगल क्रोशिया करते हुए पहले हम यहाँ पे बांधेंगे, उसके बाद फिर टू चेन लेंगे, वन और ये टू। फिर इसी जगह पे क्रोशिया डालते हुए हमें फोर डबल क्रोशिया बनाना है। वन डबल क्रोशिया हम इस चेन को काउंट करेंगे और ये एक टू हो गया, ये थ्री डबल क्रोशिया हो गया, ये फोर डबल क्रोशिया हो गया। अब देखिए जी यहाँ दो डबल क्रोशिया दिख रही है आपको वी डिजाइन में, एक इधर और एक इधर। तब इसमें बनाएंगे हम थ्री डबल क्रोशिया। इसी तरह से रखना, सीधा ही रखना है और क्रोशिया को इस तरह से डालते हुए हम थ्री डबल क्रोशिया कर लेंगे। यहाँ डालना है, थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, one double crochet, two double crochet और ये थ्री डबल क्रोशिया। अब इधर वाली साइड में हमें बनाना है इस साइड वाले पे बनाना है तो इस तरह से हम इस तरह घूम जाएँगे, क्रोशिया पे धागा लेंगे और इधर से इस तरह से क्रोशिया डालते हुए यहाँ भी हम थ्री डबल क्रोशिया करेंगे। One double crochet, two double crochet और ये three double crochet. Three double crochet करने के बाद फिर से हम इधर सीधा हो जाएँगे और उसके बाद जो हमने यहाँ पे सेवन चेन बनाया है, इस तरह से इसे घुमाते हुए हम पीछे की ओर आ जाएँगे और यहाँ पे हम जो हमारी चेन बनी हुई है सेवन चेन, इसमें डालते हुए हम एट डबल क्रोशिया कर लेंगे। One double crochet, two double crochet, three double crochet, four double crochet, five double crochet, six double crochet, seven double crochet, eight double crochet. Eight double crochet करने के बाद जो हमने यहाँ देखिए बीच में आपको खाली जगह दिख रही होगी, एक चेन चेन दिख रहा होगा जो हमने यहाँ से यहाँ तक किया हुआ है। तो इस चेन में यहाँ पे इस तरह से डालना है, चेन में नहीं डालना है, ऐसे डालेंगे हम यहाँ पे क्रोशिया इधर से निकालना है हमें और इस चेन को अपनी ओर खींचते हुए पहली चेन से निकाल लेना है, यानी स्लिप कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी दो डिज़ाइन बन गई। इसी तरह से हमें नाइन डिज़ाइन बनाना है। फिर एक बार और दिखा देती हूँ धागे को कहाँ पे लाना है। दो डबल क्रोशिया दिख रही है आपको, एक और ये दो, और ये चेन के बीच में जो जगह है यहाँ पे हमें क्रोशिया इस तरह से डालना है। यहाँ पे डालते हुए पहले यहाँ पे एक दो फंदे हो जाएँगे, यानी सिंगल क्रोशिया हो जाएगा। सिंगल क्रोशिया पहले कर लेना है हमें, उसके बाद एक दो चेन ले लेना है। फिर इसी जगह पे डालते हुए हमें चार डबल क्रोशिया बनाना है। चेन को इसी में गिन लेना है, एक और ये दो हो गया, ये तीन, ये चार, और यहाँ पे देखिए दो डबल क्रोशिया जो दिख रही है आकार में, तो पहले इसमें थ्री डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर इसमें थ्री डबल क्रोशिया, फिर इसको इस तरह से झुका लेना है। फिर यहाँ थ्री डबल क्रोशिया बनाने के बाद पीछे की ओर चले जाएँगे और ये जो रिंग बनी हुई है इसके अंदर हमें एट डबल क्रोशिया बनाना है। एट डबल क्रोशिया कंप्लीट करने के बाद हम ये जो जगह दिख रही है यहाँ पे लाके इसे स्लिप स्टिच करना है। फिर आ जाएँगे नेक्स्ट डिज़ाइन पे। इसी तरह से करते हुए टोटल हमें नाइन डिज़ाइन कंप्लीट करना है। तो चलिए नाइन डिज़ाइन कंप्लीट कर लेते हैं। फिर देखिए पूरा नाइन हमने ये फ्लावर बना के इसमें रेडी कर लिए। One two three four five six seven eight nine. तो हम यहाँ पे इस तरह से इसे जॉइंट कर लेंगे। इसके बीच में जो खाली जगह है यहाँ पे इस तरह से क्रोशिया डालना है और स्लिप करते हुए निकाल लेंगे। अब यहाँ से हम फाइव चेन लेंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, फाइव चेन लिया हमने।
अब यहाँ पे देखिए, ये दो फ्लावर को हमने जहाँ ज्वाइंट किया हुआ देखिए, ये जो बीच की खाली जगह यहाँ पे डालेंगे और इसके बगल में इधर से हम लेंगे, यहाँ पे डालना है हमें। जहाँ हमने ज्वाइंट किया हुआ था देखिए, इधर से दिखा देते हैं आपको, यहाँ पे हमने क्रोशिया डाला और फिर इधर साइड में डालेंगे यहाँ पे, इसके वाले में, दोनों में डालना है। पीछे साइड से डालते हुए यहाँ पे इसे बांधना है फाइव चेन को, फिर से फाइव चेन लेंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, फाइव चेन लिया हमने। फिर से देखिए यहाँ पे दिखा देती हूँ मैं, इधर से नहीं दिख रही है। यहाँ पे जो हमने जहाँ बांधा हुआ है इसे सेवन चेन करते हुए, सॉरी एट डबल क्रोशिया करते हुए हमने जो बांधा हुआ है, और इधर इस चेन में यहाँ पे इन दोनों को इस तरह से पीछे की साइड से लेंगे हम, यहाँ से ये भाग उठाएंगे हम और इसे थोड़ा साइड करते हुए यहाँ पे लेंगे दूसरे वाले डिज़ाइन के पास से, और पीछे की साइड से इसे सिंगल क्रोशिया करते हुए हम इसे बांध लेंगे। सभी में फाइव फाइव करते हुए इसी तरह से करते हुए हमें बना लेना है। फाइव चेन करते हुए फिर बनाएंगे, तो इसी तरह से फाइव चेन लेंगे, one two three four five. Chain को टाइट नहीं लेना है ज़्यादा, फाइव चेन करते हुए फिर यहाँ पे लेंगे, यहाँ पे डालना है और इसके साइड में दोनों को आपस में जोड़ते हुए इस फाइव चेन को यहाँ बांध लेना है। तो चलिए इसे फाइव फाइव करते हुए इसी तरह से राउंड में बांध लेंगे। तो देखिए फाइव चेन करते हुए पूरा राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। यहाँ से सबसे शुरुआत में हमने फाइव चेन बनाया था, तो यहाँ पे डालेंगे हम इस तरह से और इसे पहली चेन से निकाल लेंगे, इसे साइड कर लेना है इस तरह से। अब यहाँ पे हम डालेंगे, यहाँ चेन में सिंगल क्रोशिया कर लेना है पहले इस चेन में, पहली वाली चेन में। अब यहाँ से हम वन टू थ्री चेन लेंगे और यहाँ पे हमें डबल क्रोशिया करना है। One chain one double crochet, two हो गया, ये three double crochet. Three double crochet करने के बाद देखिए अब जो यहाँ पे हमने पीछे के साइड से जो हमने सेवन चेन में से जो हमने एट डबल क्रोशिया बनाया था सबसे बीच में वाले पॉइंट में, यानी यहाँ से फोर्थ नंबर चेन पे डालते हुए हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे। One double crochet, two three four, ये फिफ्थ नंबर चेन पे डालते हुए हम इसे यहाँ पे पीछे के साइड से इसे इस तरह से सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे। फिर क्रोशिया पे धागा लेंगे, फिर इसी चेन में दोबारा से हम थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, इसी चेन में डालना है फिर से और थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, वन डबल क्रोशिया, Two double crochet, three double crochet. यहाँ पे वन चेन ले लेंगे, वन चेन। अब अगला वाला जो फाइव चेन है, सॉरी यहाँ पे फाइव चेन जो है इसमें हमें डालना है। फिर से हम पहले three chain three double crochet करेंगे, one double crochet, two double crochet, three double crochet और यहाँ पे फाइव चेन जो है फाइव डबल क्रोशिया काउंट करते हुए one two three four five number यहाँ पे डबल क्रोशिया के पीछे साइड से हम यहाँ पे इसे पकड़ेंगे और सिंगल क्रोशिया से इसे बांध लेंगे पहले। और फिर से उसी चेन में डालते हुए हमें थ्री डबल क्रोशिया करना है। इसी चेन में लेंगे जिससे हमने बुना था इसी चेन में डालते हुए फिर से हम थ्री डबल क्रोशिया कर लेंगे। One double crochet, two double crochet, three double crochet. एक फ्लावर पे हमें थ्री डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पे हम fifth number chain double crochet पे डालते हुए यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट करेंगे, फिर इसी चेन में डालते हुए फिर से थ्री डबल क्रोशिया करेंगे और थ्री डबल क्रोशिया कंप्लीट होने के बाद फिर नेक्स्ट फ्लावर पे जाएंगे तो एक चेन ले लेंगे पहले, फिर अगली वाली चेन पे हम यहाँ पे इसकी बुनाई करेंगे। तो इसी तरह से करते हुए ये पूरा बुनना हमें। इसी तरह से करते हुए हमने ये राउंड कंप्लीट किया। लास्ट में एक चेन लेंगे हम, क्योंकि हर थ्री डबल क्रोशिया यहाँ बीच में हमने जोड़ा है, फिर थ्री डबल क्रोशिया के बाद एक चेन लेते हैं। तो एक चेन लेने के बाद जब हमने यहाँ दूसरे वाले फ्लावर के बीच में जब हमने सबसे पहले यहाँ थ्री डबल क्रोशिया बनाया था, सॉरी थ्री चेन बनाया था, सबसे ऊपर वाले में जोड़ते हुए हम इसे यहाँ से धागा हम कट कर लेंगे। अब इसके पत्ते किस तरह से बनाने हैं वो मैं आपके दिखा देती हूँ। पत्ते क्या मैं ये एक थालपोश ही है तो उसका ही मैं पहले डिज़ाइन बता रही हूँ आपको। तो ये फ्लावर मैं आपको बता रही हूँ जो कि ये बन चुका है, इसका भाग जो ये ये भाग हमने आपको बताया। अब ये वाला बताती हूँ कि ये किस तरह से बनेगा। तो चलिए ये लाइन बता देती हूँ आपको कि ये किस तरह से बनेगा। देख सकते हैं पूरा बनने के बाद कुछ इस तरह से, तो ये कैमरे में कैप्चर नहीं हो पा रही है, तो ये फ्लावर ही मैं बता रही हूँ अभी आपको। तब इसके बाद हम इसका यहाँ ग्रीन कलर ले लेंगे। ग्रीन कलर लेने के बाद यहाँ सबसे पहले गांठ लगा लेंगे हम। अब जो बीच में हमने एक चैन का सबसे पहले गैप लिया हुआ है, इस जगह पे हम डालेंगे क्रोशिया। क्रोशिया डालने के बाद सबसे पहले यहाँ पे बांध लेंगे, थ्री चेन ले लेंगे, वन टू और ये थ्री जो हमने बांधा है इसे भी हम काउंट कर लेंगे। अब यहाँ पे डालते हुए थ्री डबल क्रोशिया कर लेंगे, sorry two double crochet, one double crochet और वन चेन, टू हो गया। ये थ्री डबल क्रोशिया हो गया, थ्री डबल क्रोशिया, फिर टू चेन लेंगे, वन और ये टू, फिर इसी जगह पे डालते हुए थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, one double crochet, Two double crochet, three double crochet. और जहाँ हमने ये फूल को बांधा हुआ था, देख सकते हैं यहाँ पे फूल को बांधा हुआ था, तो इसी जगह पे क्रोशिया को डालते हुए इस तरह से हमें सॉरी सिंगल क्रोशिया से बांध लेना है। ये देखिए फिर से देखिए एक चेन का गैप जो आ गया। अब नेक्स्ट फ्लावर के बीच में जो हमने यहाँ पे एक चेन लिया हुआ था तो यहाँ पे डालेंगे। फिर से हम यहाँ पे इसी तरह से करेंगे, three double crochet, two chain, three double crochet, फिर बीच में सिंगल क्रोशिया से जोड़ना है हमें। ये टू डबल क्रोशिया हो गया, three double crochet, two chain लेंगे, वन और ये टू, फिर इसी जगह पे डालते हुए थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, वन डबल क्रोशिया। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने three double crochet, two chain, three double crochet किया। हाँ, जहाँ हमने फ्लावर को बांधा हुआ है यहाँ पे जब आप बनाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो इसी जगह पे डालते हुए हम सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। और फिर इसी तरह से अब जब यहाँ पे एक चेन का जो हमने गैप लिया है, फिर से ये वाला पत्ती हमारी यहाँ पे बनेगी, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करेंगे, फिर पत्ती यहाँ पे बनेगी। इसी तरह से करते हुए पत्ते को हम बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये भी पत्ते हमारे देखिए कितने बने हुए हैं, one two three four five six seven eight nine. Total ये पत्ते भी हमारे नाइन बनने चाहिए। तो इसी तरह से बनते हुए आपको कंप्लीट करना है। तो बनने के बाद इस तरह से लगेगी, देखिए। तो चलिए बनाइए। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.